नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर सहमारे इस चैनल वेदिक द्रिश्टी पर दोस्तों आज हम आपको बताएंगे बहुत ही जरूरी और खास चीज के बारे में जिसको करने से आपके जीवन में धन, सुख और समरिधी खुद ही आकर्शित होती है धन प्राप्ती के नए-ने मार्ग आपके जीवन में खुलते हैं क्योंकि जब भी आपकी एनरजी बदलती है, नेगेटिव से पॉजिटिव होती है, तो खुद ही सुख और समरिधी आपके जीवन में आकर्शित होने शुरू हो जाती है परंतु इसके पीछे का रहस्य क्या है? और किस तरह यह कार्य करता है? आपको इसके बारे में भी पता होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है तो आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि किस तरह से आपको यह करना है कि कितने ज्यादा लाब आपको अपने जीवन में मिलते हैं। इसलिए इस वीडियो में बताई गई सभी बातों को बिलकुल ध्यान से समझ कर आप इसका जरूर लाब उठाएं क्योंकि जब भी आप इस उपाय को इस्तिमाल करते हैं तो खुद ही एक ही दिन में आपको किसके रिजाल्ट भी दिखने शुरू हो जाते हैं। इतना ज्यादा शक्तिशाली ये उपाय समझा जाता है। शनिवार का दिन बहुत खास होता है क्योंकि इस दिन तो तोटके किये भी जाते हैं और उनसे छुटकारा पाने के उपाय भी किये जाते हैं। इस दिन आप कैसे सुरक्षित रहे ये माइने रखता है और जब भी कुछ करें, अपने अच्छे के लिए करें तो चलिए इस बारे में जानते हैं। सबसे पहली बात, जब शनिदेव की पीडाय परिशान करती है, तो चारों तरफ से परिशानिया आती है। जब घर के मुख्य दरवाजे पर आपको गंगाजल रोज ही डालना है। गंगाजल नहीं है, तो टामबे के किसी पातर में या मिट्टी के किसी बरतन में रात में ही जल भर कर रख लें। पानी डालना है। अगर पानी डालने की व्यवस्था नहीं है, जब दो-चार बूंद छीन्टे डाल दें और फिर सफाई करवाएं। पानी डालने से क्या होता है। जो अतिरिक्ट आत्माएं हैं वो शांत हो जाएगी। आपके जीवन की मुश्किलें आपको परिशान नहीं करेंगे तो यह उपाए जरूर करें। और दूसरी बात, जब हम घर की सफाई करवाते हैं, जाडू पोँचा लगवाते हैं, तब पोँचे वाले पानी में नमक या फिर फिटकरी डाल कर पोँचा लगवाएं। फिटकरी कैसे डालेंगे, जो डली वाला फिटकरी होता है, वो आप एक डली ले लें, पोँचे के पानी में एक बार घुमा लें, या मग में थोड़ा सा पानी लेकर उसमें घुमाले फिटकरी उठा कर रख लें, और उसमें जो पानी है, उसको पोँचे के पानी में मिला दे दो. आप उस पानी से पोचा लगाएं या फिर नमक डाल कर पोचा लगवाएं, आपके पूरे घर पर किसी भी तरह का कोई जादू टोना किसी का नहीं चलेगा. आप लोग स्वस्थ, मस्थ और सुरक्षित बने रहेंगे. यह बहुत सिंपल उपाए हैं. आगे बढ़ने से पहले आप से रिक्विस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिएगा. तो शनिवार के दिन छोटी-छोटी बातों का अगर आप ध्यान रखते हैं तो बाहर निकल आते हैं. शनिवार के दिन हनुमान जी की पूजा जरूर करें. अगर आप कर्ज में फंसे हैं, जीवन की मुश्किले बहुत ज्यादा परेशान कर रही है. तब आप छोटा सा उपाय कीजिएगा, क्या करेंगे? अगर कर्ज में फंसे हैं, तब आप शनिवार क के दिन किसी भी हनुमान जी के मंदिर में जाकर शाम के वक्त पान का बीडा हनुमान जी को अर्पित करें. पान के पत्ते में आपको चुना और जर्दा नहीं डलवाना है. जब ऐसा बेडा बाम वएंगे, दुकानदार को पता होता है. नहीं तो आपको घर में बनाना है. घर में बना सकते हैं, उसके लिए एक पान का पत्ता लें, और उस पर आप लोंग इलाइची रखे, थोड़ी सी मीठी वस्तु रखे. उसका बीडा बनाकर हनुमान जी के चर्नों में रख दें, कत्था भी डाल सकते हैं, शनिवार के दिन क्योंकि सर्सों के तेल का उपाय किया जाता है, तो आएए हम विस्तार से जानते हैं कि कैसे जीवन की मुश्किलों से बाहर निकला जाएं. सर्सों के तेल का सबसे खास उपाय ये होता है कि शनिवार के दिन एक स्टील की कटोरी में सर्सों का तेल ले ले, अब इसमें अपनी चाया को देखें, फेस को देखे, अब इस तेल में उड़त डाल के बड़े बनाकर आप किसी जानवर को खिला दे, कुट्टे को खिला सक प्रकोग शांत होता है, परन्तु हर किसी के लिए यह चीज संभव नहीं है, तब ऐसे में जब आपके घर में रोटियां बनती है, तो सबसे पिछली जो रोटी होती है, उस रोटी का बड़ा महत्व होता है, क्योंकि कुट्टे के लिए पिछली रोटी ही निकाली जाती है इस रोटी पर थोड़ा सा तेल लगा दे, रोटी पर संभव हो तो एक बूंद सरसो का तेल आगे पीछे उंगली से हलका सा टच कीजिए, उस पर एक चुटकी काले तिल रख दें, और हो तो गुर भी रख सकते हैं, इसके बाद अपने उपर से तीन बार उल्टा वार ले या आपके घर में कोई बच्चे हैं, जो अकसर शैतानिया करते हैं, बीमार रहते हैं, नजर जल्दी लगती है, या फिर किसी तरह की कोई टेंशन है, किसी के भी सरसे वार ले और ले जाकर इसको कुट्टे के सामने प्यार से दे दें, एक खास बात और भी है, शनिवार के दिन आप कुछ करें या ना करें, आप बालों में तेल जरूर लगाएं और संभव हो तो नाभी में लगा कर साये, ऐसा करने से भाग्य उदे होता है, जीवन की मुश्किले कम होती है, और आपने सुना होगा, नाभी में तेल लगाने से होट भी नहीं फटते हैं, और आप का स्वास्थ्य भी अच्छा होता है, क्योंकि नाभी पूरे शरीर का केंदर बिंदु है, इसलिए तो कहा जाता है, कि नाभी को छेडो मत्तो नाभी में थोड़ा सा छुना सरसों का तेल या कोई भी तेल लगा ले, और थोड़ा सा तेल अपने सर पर, और आपके घर में ज के नीचे रखा था, तब हनुमान जी ने उनको वहां से बंधन से मुक्त कराया था, तब शनिदेव ने हनुमान जी को वर्दान दिया था, कि जो भी मेरी पूजा करने के बाद आपकी पूजा करेगा, उन भक्तों पर कभी भी हम अपनी कुद्रिश्टी नहीं डालेंगे, इसलिए शनिवार के दिन जब आप शनिदेव की आराधना करते हैं, तब उसके बाद हनुमान जी की आराधना जरूर करें, इससे शनिदेव आप पर कभी कोपित नहीं होंगे, कैसे उनकी पूजा करेंगे? बहुत सिंपल है, अगर आपके घर के आसपास उनकी शीला है, तो वहाँ पर आप पूजा कर सकते हैं, शनिदेव की आखों में नहीं देखा जाता है, इस बात का ध्यान रखिएगा, इसलिए उनके मूर्ती की पूजा नहीं होती है, जहां शीला है, वहाँ पूजा होती है कहने का तात पर्य यह है कि ऐसी मूर्ती का दर्शन ना करें, जो आपकी आपकी ओर देख रही है आपने देखा होगा, शनिदेव की मूर्तियों की आखें उपर की ओर देखती है जानबूज कर ऐसा बनाया जाता है, ताकि आप पर नेगेटिव असर ना पड़े वैसे तो पीपल के पेड में एक लोटा जल अर्पित करने से भी शनिदेव शान्त रहते हैं और शनिवार की सुभह जब आप जल अर्पित कीजिएगा, तो एक लोटा जल में एक चुटकी काले तिल और थोड़ी सी गुढ या मिश्री सफेद पुष्प और एक चुटकी अक्षत ले कर जाएं और प्रेम से अर्पित करके मा लक्ष्मी को कहे कि आप मेरे साथ चलिये और शान के समय पीपल के नीचे एक सरसों के तेल का दिया दो चार दाने काली उरद के या काले तिल के डाल कर जरूर जलाएए और अगर जीवन में बहुत दुख हो तब शनिवार के दिन बेलपत्र का जो पेड होता है उसके नीचे दो मुखाधी का दिया जला दीजिएगा लक्ष्मी दौडी चली आएगी वैसे और एक बात याद रखिएगा जब भी शनिदेव की पूजा करें तो उसके बाद हनुमान जी की पूजा जरूर करें नहीं तो आपकी पूजा अधूरी मानी जाती है और शनी देव के अशुब असर से बचने के लिए शनिवार के दिन हनुमान जी की पूजा जरूर करनी चाहिए ताकि आपके जीवन के दुर्भाग जिसे आप बाहर निकल पाए हनुमान जी के भक्तों पर शनी देव अशुब असर नहीं देते और शनी दोसों से मुक्ती के लिए आप चोला चड़ाएं, कभी कभी शनी देव अगर कोपित हो जाएं साधे साती ढया चले तो ना तो आपका व्यापार अच्छा चलेगा ना ही जीवन में आप खुश रह पाएंगे, टेंशन और शत्रु विरोधी बढ़ जाएंगे, अगर ऐसा कुछ हो रहा है आपको लगे की बहुत ज्यादा परेशानी है तो शनिवार के दिन हनुमान जी को चोला अर्पित करें अब यह चोला क्या होता है? चमेली का तेल या फिर घी ले लें, इसमें सिंदूर मिक्स करके हनुमान जी के शरीर पर लगाएं उसी को कहते हैं चोला अर्पित करना, परंतु जो महिलाएं हैं, वो लाल पुश्प अर्पित करें, वह हनुमान जी को स्पर्ष ना करें इस दिन हनुमान चालीसा भी पढ़ना चाहिए उससे आपके उपर क्रिपा बरसेगी शनिवार के दिन भूल कर भी किसी से पैसे उधार ना ले अगर इस दिन कर्ज लेंगे तो लंबे समय तक वो कर्ज आपके पास रह जाएगा आप उतार नहीं पाएंगे इसलिए शनिवार के दिन कर्ज या उधार लेने से बचे इस दिन हनुमान जी को भी खुश करने के छोटे से उपाय किये जाते हैं जब आप शनिवार के दिन शाम के समय पीपल के व्रिक्ष के नीचे जो दीपक जलाते होंगे तो यह दीपक सरसों के तेल और इसमें दो चार दाने काले उड़त की दाल दे अगर आपके पास काली उड़त के दाने नहीं है जो काले तिल डाल दिया हो सकता है आपके घर के आसपास पीपल का व्रिक्ष ही नहीं हो तब क्या करेंगे तब ऐसे में अपने घर के मुख्य दर्वाजे के बाहर दाहिने साइड आफ एक दिया जला दे सरसों के तेल का दिया जला दे इसमें कुछ मत डालिएगा मिट्टी का दीपक जलाना है दीपक के नीचे आसन जरूर दीजिएगा आसन मतलब कुछ भी रख सकते हैं फूलों की पंखुडिया पत्ते रख सकते हैं इसके बाद इस दीपक का मुख्य दक्षिनी दिशा की तरफ रखें यह शाम आप पीपल के नीचे जो दीपक जलाते हैं यह पित्री देवों की नियमित होता है और घर के मुख्य दरवाजे के बाहर की जलाने से वही फल मिलते हैं बाद में इस दीपक को मिट्टी में कहीं दबा दीजिए या कहीं पर साइड में सुरक्षित रख दीजिए तो इस तरह से आप शनिवार की शाम जीवन के कश्टों को दूर करने के लिए शनी देव की शरण में आ सकते हैं आज हम आपको एक खास उपाय के बारे में भी बताएंगे अगर आपकी नौकरी रोजगार की समस्या है तो जो ब्राउन चना होता है उसको आप शुक्रवार की रात पानी में भिगो लें और शनीवार की सुभा उसको सर्सों के तेल में हलका सा गर्म कर ले उसमें तेल मसाला कुछ भी नहीं डालनी नमक भी नहीं डालना है और उसको थोड़ा ठंडा होने के बाद किसी भी जानवर को खिला दे नौकरी रोजगार की समस्या दूर हो जाएगी सावन शनिवार के दिन शमी पेड की जड़ शिवलिंग पर चढ़ाएं और अगले दिन इसे तिजोरिया धन स्थान पर रख ले मान्यता है इससे शनी जनित दोश का कारण तरक्की में आ रही बाधाएं दूर होती है तो आज हमने आपके साथ बहुत सारी बाते साझा की उम्मीद है आपको पसंद आई होगी आज के लिए बस इतना ही दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा दोस्तों को शेयर जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर जब आईएगा ताकि आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिले दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तब के लिए धन्यवाद